हेलो दोस्तों, हम एक ऐसे देश में रहते हैं जिसका इतियास 5000 साल पुराना है भारत एक विशाल देश है जो विभिटन प्रकार की भाषाओ, रिती रिवाजो परमपराओ से भरा हुआ है भारतिय संस्कुति के साथ हमारा देश दुनिया की एक fastest growing economy है और जिसके चलते हम जल्द ही दुनिया में एक सुपर पावर कहलाएंगे तो आईए दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं इंडिया के बारे में 30 से इसी बाते से सुनकर आप गर्व महसूस करेंगे गंगा नदी के तड़ पर स्थीत और देश के प्रधान मंत्री मोधी जी द्वारा संसत में प्रतिम पर किया गया बनारस का एक पवित्र शहर कम से कम 3000 साल पुराना है इंडु पौरानी कथाओ के अनुसार भगवान शिवा ने वारानसे की कोज की थी महराष्टा के बुल्धाना डिस्ट्रिक्ट में स्थित लोनार सरोवर का निर्मान आज से करीब 50,000 सालों पहले एक उलका पिंड़ के प्रिथवी के टकराने से हुआ था ये दुनिया में उलका पिंड़ वारा निर्मी तीसरा सबसे बड़ा लेक है और इसके आजू-बाजू करीब 1200 साल पुराने हिंडु टेंपल से है अगर आप भगोलिक जगाओं में इंट्रेस रखते है तो आप इस जगा को एक पार ज़रूर विजिट कीजिए इंडिया में बहुत चीजों का और कंसेप्स का निर्मान हुआ है साप सीडी से लेकर चेस तक बटन्स, शैंपू, दनमबर पाई एंड जिरो, डामेंड माइनिंग्स, अलजेब्रा, टिग्नोमेट्री इन सब के साथ साथ चान पे पानी की खोज भी इंडिया ने की है जी हा दोस्तो, दुनिया में एक में पानी पे तहरता हुआ पोस्ट ओफिस के वल इंडिया में है श्री नगर के दन लेक में बोटाउस जैसे दिखने वाले इस पोस्ट ओफिस का इनॉग्रेशन 2011 में किया गया था पोस्ट ओफिस के अलावा अब ये जंग्मू का टूरिस लोकेशन भी बन गया है पोस्ट ओफिस के कामगाज के साथ यहाँ पे स्टैम कलेक्शन वाला म्यूजियम भी है दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होने वाली ये जगा मेगला स्टेट में शिलॉंग से 65 किलोमेटर दक्षिन पस्चिम में स्टित है माउस सिंड्रम में सालाना एवरेज रेंपॉल 11,872 मिलीमीटर है सन 1985 में माउस सिंड्रम में लगबग 26,000 मिलीमीटर बारिश होई थी और इस जगा को Guinness Book of World Records में as a wetest place on earth का दर्जा दिया गया है भारत के सबसे privileged voter महंद भारत दास गुजरात की गीर forest में बंच नामा के एक छोटे से आवास में रहते है हर बार चुनाव में इनके लिए कालग से मद्दान के अंदर स्तापित किया जाता है महाराष्टर के अहवन नगर डिस्ट्रिक्ट में स्तीत ये गाउ हिंदू देवता शनी महाराज का स्थान है यहाँ पे किसी भी घर या दुकानों पे दर्वाज नहीं होते स्थानिक लोगों का मानना है कि बगवान शनी गाउ का सवरक्षन करते है और इसी भाउना के साथ ये लोग खुले दर्वाजों के साथ भी रात में चेन की नीन सोपाते है उक्तर प्रदेश के जाउनपूर डिस्ट्रिक्ट में स्तीत मधोपती नामा की स्चोटे से गाउने इंडिया को सबसे ज़्यादा आयस ओफिसर्स दिये है कुल मिला के 75 घरों में से 47 घर के लोग आयस ओफिसर्स है इसके अलावा यहाँ के लोग इसरो, बाबा आटोमिक सेंटर और वर्ड बैंक जैसे नमांकित और्गनेजेशन्स में काम करते है लदाक के मैगनेटिक हिल्स के बारे में आपने सुनाई होगा पर इंडिया में तो और ऐसी जगाए है जहाँ पर मैगनेटिक हिल्स पाई जाती है एक है अमरेली गुजरात में तुलसी शाम रोड और दुसरी जगा है ब्लैक हिल यानि काला डूंगर जो गुजरात के रन आफ कच में है भारत पुरी दुनिया में एक ऐसा देश है जहाँ के 30 से 40 प्रतिशत लोग शुद्ध शाकाहरी है क्रिकेट भारत का सबसे लोगप्रिय खेल है पर क्रिकेट के बारे में एक दिल्चस्प बात ये है कि हमारे पास दुनिया का सबसे उचाई पर स्थीत क्रिकेट स्टेडियम है जो गिनीज बुक आफ वोर्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्जा चुका है हिमाचर प्रदेश के छहिल नामक जगा पर ये स्टेडियम सी लेवल से 2144 मिटर्स की हाइट पर स्थी थे युनाड़ेट स्टेट्स के बाद सेकंड रैंक पे आने वाला भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे लोक संख्या के 12 प्रतिशत लोक इंगलिज बोलने में सरल है सन 1963 में इसरों ने अपना पहला रॉकेट केरला के एक चर्ट से लॉंच किया था इस रॉकेट का ट्रांस्पोर्ट साइकल पर किया गया था दोस्तों हम सभी दूद और दूद कोडक्स के शोकिन है तो ये बात जानकर हमें अश्चेरे होगा कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा दूर उत्पादक देश है और 2015 में भारत में करीब 15.5 करोर टन्स का दूर उत्पादक किया था कबड़ी खेल के शुरुवात भारत में ही हुई है और इंडियान नैशनल कबड़ी टीम ने अब तक हुए 500 कबड़ी वर्ड कप्स की टॉफी अपने देश लाई है वमें कबड़ी टीम भी वर्ड कप्स में काफी अच्छा प्रदर्शन करती है कुम्भ मेले के बारे में आप जानती ही होगे 2011 के कुम्भ मेले में लगबक साथ करोड लोग आये थे और यह संख्या इतनी बड़ी थी कि इसे स्पेस से सैटेलेट के थ्रू भी देखा गया था दुनिया के सबसे उचाई वाले 10 शिखरों में से 9 हिमालया में मोजूद है सबसे बड़े माउंट एवरेस्ट की उचाई 8848 मिटर से है भारत लगबक 14 प्रतिशत लोग मुस्लिम कमिनिटी से है इसी वज़ा से भारत दुनिया में सबसे जादा मजजित होने वाला देश ब 69 लाख किलोमेटर का रोड नेटवर्क है दुनिया में यूनाइटेट स्टेट्स के बाद दुसरे स्थान पर भारत ही आता है दुनिया का सबसे ज़्यादा उचाई वाला ब्रीज इंडिया में ही है जी हाँ दोस्तो जम्मू और कश्मिर में सीथ छेना ब्रीज दुनिया क सबसे लंबा ब्रीज है इसकी उचाई लगबग 1180 फीट है और ये वर्ड फेमस आइफल टावर से भी 35 मीटर उचा है जी हा दोस्तो मूंबै के बैंटा वर्ली सीलिंग में जितना स्टील वार यूस किया गया है उतना प्रिथ्वी का घेराओ है और हर स्टील वायर 900 टन का वेट संबाल सकती है अगर इन सभी वायरों को संगटित किया जाए तो ये पचास हजार अफ्रिकन हाथियों के जितना वेट होगा वर्ल्ट्रेवल करना सबका सबना होता है तो ये बात सुनकर आपको खुशी होगी कि सबसे कम समय में वर्ल्रेवल करने वाला इंसान बेनी प्रसाद नामक एक भार बिया है इन्होंने 6.6 सालों में 257 कंट्रीस को ट्रेवल करके विज़ए विश्वर रिकॉर्ड बनाया है इंडियान रेलवे नेटवर्क, 7000 से ज़्यादा स्टेशन के साथ एशिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है इंडिया में हर रोज 5 करोल से ज़्यादा लोग ट्रेंड में सफर करते हैं जो कि आस्ट्रेलिया के लोग संख्या के बरावर है वर्ड बुक आव रिकॉर्ड में समाविष्ट किया गया अमरिज सर का गोल्डन टेंबल दुनिया में सबसे ज़्यादर टूरिस्ट विजिट होने वाली जगा है यहाँ पे हर रोज कम से कम एक लाग शद्धालू आते है राजस्थान में स्थीत करनी माता मंदिर हजारोचुम का घर है यहाँ आई तिर से यादरी इन चुओ को अपना पूरोज मानते है और इनकी पूजा करते है इस जगा को भारत के सबसे अजीब आकरशोन में से एक माना जाता है मिजोरम के बकतावन गाओ में अपने सो कमरो वाले हवेली में रहते श्री जियोना च्छाना दुनिया के सबसे बड़े परिवार के मुख्या है इनके फैमिली में 181 सदस्य है उनकी 49 पतनिया, 94 बच्चे, 14 बहु और 33 पोते है स्थानिय रूप में इस जिल को रहस्य जिल या कंकाल जिल के रूप में माना जाता है उत्तरा खंड़ का रूप गुल्ड अपने तल पर और आसपास वाले शेत्रों में मानवी कंकालों के मिलने की वज़ा से बदनाम है अगर आप बाइक टूरिजम में दिल्चस पी रखते हैं तो ये बाद आपको ज़रूर पता होगी कि लदाक का खरदूंगला टॉप दुनिया का सबसे उच्चाई वाला रोड है जहां तक आप आपकी कार या बाइक को ले जा सकते हो अपने नाम के अनुसर चलने वाली The Lifeline Express या जीवन रेखा एक्सप्रेस दुनिया की सबसे पहली हॉस्पिटल ट्रेंड के इस ट्रेंड में सरजरी से लेकर कैंसर ट्रिटमेंट तक के इलाज किये जाते हैं मुख्य शेहरों से दूर गाओ में मेडिकल की सुविदा पहुचाने के लिए इसे 1989 से कारेरत किया गया है डॉक्टर एपीज अब्दुल कराम जी ने 26 में स्विजर लैंड को विजित किया था तब से वहाँ पे ये दिवा साइंस डे के नाम से मनाया जाता है जिजर लैंड के लोग डॉक्टर एपीज अब्दुल कराम जी को Father of Indian Missiles प्रोग्राम के रूप में देखती है तो दोस्तो हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईएगा और हमें सब्सक्राइब करें सपोर्ड करें और चैनल के बारे में सुजाओ जरूर दे धन्यवाद